हेलो स्टूडेंट्स, आज हम हिस्ट्री में फर्स्ट पेपर की सेकंड यूनिट शुरू करेंगे, तुगलक वंश। तुगलक वंश के अंतर्गत हम सबसे पहले लेते हैं Muhammad Bin Tughluq को। Muhammad Bin Tughluq गयासुद्दीन तुगलक का सबसे बड़ा पुत्र था। उसका बचपन का नाम फ़खरुद्दीन मोहम्मद जूना खान था। बचपन से ही उसका पालन पोषण एक सैनिक की भांति हुआ था। उसकी शिक्षा का भी अच्छा प्रबंध किया गया था। वह एक अति महत्वाकांक्षी व्यक्ति था। उसने सत्ता प्राप्त करने के लिए अपने पिता का 1325 ईस्वी में वध करवा दिया तथा स्वयं राजगद्दी पर बैठ गया। वह एक योग्य व कुशल शासक था। वह तर्कशास्त्र, ज्योतिष, गणित आदि विषयों का बहुत अधिक ज्ञान रखता था। वह एक अद्भुत कल्पनाशील व्यक्ति था। उसके, उसका स्वभाव विनम्र और उदार था। वह अपनी प्रजा के प्रति न्यायशील था। उसने नैतिकता के मूल्यों को अपने जीवन में अपनाया। इतिहासकारों ने उसके व्यक्तित्व के गुणों के साथ साथ कुछ दोषों का भी उल्लेख किया है। उनके अनुसार Muhammad Bin Tughluq एक क्रोधी व सनकी व्यक्ति था। उसे मुसलमानों की धार्मिक परंपराओं के प्रति कोई सहानुभूति नहीं थी। उसे मुसलमानों का वध करने में भी कोई हिचकिचाहट नहीं होती थी। वह एक अस्थिर मस्तिष्क का व्यक्ति था। उसका व्यक्तित्व आदर्शवादी ज़्यादा और व्यवहारिक कम था। योजनाओं के असफल होने पर उसने क्रोधित होकर जनता को ही मरवाने और कटवाने का काम किया। उसकी कल्पना शक्ति अद्भुत थी, परंतु अपनी अव्यवहारिक एवं अदूरदर्शिता के कारण वह असफल रहा। दिल्ली सल्तनत का विघटन भी उसी के समय में प्रारंभ हो गया था। एक शासक और प्रशासक के रूप में मोहम्मद तुगलक। मोहम्मद तुगलक एक महान प्रशासक था जिसने हिंदुओं से बहुत अच्छा बर्ताव किया था। उसने एक विशेष विभाग कृषि के विकास और न्याय व्यवस्था को पृथक करने के लिए स्थापित किया गया। उसने कुछ परीक्षण जैसे राजधानी का परिवर्तन, दोआब में राज्य कर में वृद्धि और सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन आदि कार्य किए, लेकिन सुल्तान के जल्दबाज और क्रोधी स्वभाव के कारण लोगों के रूढ़िवादी और दैविक विपत्तियों के कारणों से भी ये कदम असफल हो गए। मोहम्मद तुगलक की असफलताओं के कारण। मोहम्मद तुगलक की असफलताओं के कुछ प्रमुख कारण निम्नलिखित हैं। सुल्तान के पास उत्तम सलाह देने वाले मंत्री नहीं थे। उसका साम्राज्य बहुत विस्तृत था और प्रांतीय राज्यपाल स्वामी भक्त नहीं थे। उसने कई मूर्खतापूर्ण परीक्षण किए जो असफल रहे। वह बहुत दानी सुल्तान था, अतः उसने अपना बहुत सा धन व्यर्थ ही गंवा दिया। उसकी प्रजा अज्ञानी थी, वह उसको सहयोग नहीं देती थी। मोहम्मद तुगलक के कार्य अथवा उसकी प्रमुख योजनाएं। दोआब कर में वृद्धि। अपने राज्य की आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए मोहम्मद तुगलक ने अधिक उपजाऊ प्रदेशों पर दोआब कर में वृद्धि की। यह वृद्धि लगभग एक बटा दस से एक बटा बीस के बीच में थी, जो कि अनुचित नहीं थी क्योंकि इतनी वृद्धि से किसानों पर कोई भी अतिरिक्त दबाव नहीं पड़ रहा था।
किंतु दुर्भाग्य से जिस वर्ष दोआब कर में वृद्धि की गई, उसी वर्ष अकाल पड़ गया और उपज नहीं हो सकी। लेकिन भू राजस्व अधिकारियों ने निश्चित की गई राशि को किसानों से निर्दयतापूर्वक वसूल करने का प्रयास किया, जिससे कि बेबस और असहाय जनता घबरा गई। किसानों ने अपना कामकाज बंद कर दिया, लगान वसूली के लिए अत्याचार किए गए, जिससे धीरे धीरे स्थिति खराब होती चली गई। दोआब के विद्रोह को सख्ती से दबाया गया, क्योंकि जो सुल्तान उलेमा वर्ग को उनकी गलतियों के क्षमा नहीं कर सकता था, वह जमींदारों के विद्रोह को कैसे सहन कर सकता था। इस विद्रोह का प्रभाव दूसरे प्रदेशों पर भी पड़ा, जिससे अव्यवस्था बढ़ने लगी। इसीलिए यह मोहम्मद तुगलक की एक असफल योजना थी। दूसरा है राजधानी परिवर्तन। मोहम्मद तुगलक के राजधानी परिवर्तन के अनेक कारण थे। दिल्ली साम्राज्य के केंद्र में नहीं रही थी, इसका साम्राज्य दक्षिण से दूर समुद्र तक विस्तृत हो गया था। दूसरा कारण, दक्षिण भारत अब भी नवनिर्मित प्रदेश था, अतः मंगोलों के निरंतर आक्रमण हो रहे थे और वे कई बार दिल्ली के समीप आ पहुँचे थे। इसके विपरीत देवगिरी चारों ओर से पहाड़ों से घिरा होने के कारण सुरक्षित था। अतः सुल्तान ने दिल्ली के स्थान पर देवगिरी को अपनी राजधानी घोषित किया और उसका नाम दौलताबाद रखा और दिल्ली के नागरिकों को दौलताबाद में रहने के लिए बाध्य किया गया, परंतु यह योजना भी सफल नहीं रही और नागरिकों को वापस दिल्ली लौटना पड़ा। वास्तव में ये योजना बहुत लाभप्रद थी, परंतु सुल्तान ने यह भूल की थी कि उसे केवल सरकारी दफ्तरों और राज्य कर्मचारियों को ही दौलताबाद ले जाना चाहिए था। इससे न तो जनता को कष्ट होता और न ही करोड़ों रुपए का नुकसान होता। इस जरा सी भूल से ही उसकी इतनी महत्वपूर्ण योजना असफल हो गई। तीसरा है सांकेतिक मुद्रा प्रणाली। मोहम्मद तुगलक ने सांकेतिक मुद्रा प्रणाली की शुरुआत की थी। अपनी पिछली योजनाओं में उसने बहुत सा धन व्यर्थ ही खर्च कर दिया था। इसके अलावा उस समय चांदी की कमी केवल भारत में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में थी। ईरान और चीन के बादशाहों ने भी अपने अपने देशों में सांकेतिक मुद्रा प्रणाली लागू की थी। उसने सांकेतिक मुद्रा के रूप में तांबे के सिक्के चलवाए। उसने आदेश दिया कि तांबे के सिक्कों को भी मुद्रा समझा जाएगा। इसका परिणाम यह हुआ कि लोगों ने सोने और चांदी के सिक्के तो दबा लिए और लगान में तांबे के सिक्कों का उपयोग शुरू कर दिया। तांबे के सिक्कों पर कोई राजनीतिक चिन्ह नहीं था, अतः लोगों ने नकली सिक्के बनाकर उसका उपयोग करना प्रारंभ कर दिया। इससे व्यापारियों ने उन्हें लेने से इनकार कर दिया तथा सोने और चांदी के बहुमूल्य जो धातुएं थी वह दुर्लभ हो गई। इससे आर्थिक क्षेत्र में गड़बड़ी फैल गई। इसे रोकने के लिए सुल्तान ने आदेश दिया कि लोग अपने तांबे के सिक्कों के बदले में चांदी के सिक्के ले जाएं। इस निष्फल योजना से राज्य को गहरी हानि पहुंची।
चौथा है खुरासान विजय की योजना। मोहम्मद तुगलक भी अलाउद्दीन की भांति साम्राज्यवादी भावनाओं से प्रेरित था। उसके दरबार में कुछ खुरासानी रहते थे। उनके अनुरोध पर उसने खुरासान पर आक्रमण करने की योजना बनाई। उसने तीन लाख सत्तर हजार सैनिकों की एक विशाल सेना बनाई और सैनिकों को एक वर्ष का अग्रिम वेतन भी दे दिया। परंतु परिस्थितियों के बदल जाने से उसने खुरासान पर आक्रमण करने का विचार त्याग दिया। इससे राजकोष का बहुत सा धन व्यर्थ ही नष्ट हो गया। फिर है उदार शासन प्रबंध। मोहम्मद तुगलक एक योग्य शासक था। उसने सब विषयों में उलेमाओं के आदेश मानने से इनकार कर दिया था। केवल चार कानूनी कर थे, खिराज, जकात, जजिया और खमसा। लेकिन मोहम्मद तुगलक ने उनके अतिरिक्त और भी कर लगाए। उसने स्वयं को याचना का सबसे बड़ा न्यायालय बनाया और जब कभी वह मुफ्तियों से असहमत हुआ, उसने उनके विचारों को ठुकरा दिया और अपने विचार अनुसार ही कार्य किया। राज्य के कुछ ख्याति प्राप्त अधिकारियों को न्यायिक शक्तियां प्रदान की गई, जबकि वे काजी या मुफ्ती नहीं थे। मोहम्मद तुगलक का भाई मुबारक खां दीवाने दीवाने खान में काजी के पास उसे मुकदमों के फैसले के कार्य में सहायता देने के लिए बैठता था। सुल्तान ने धर्म प्रचारक वर्ग के कुछ लोगों को कठोर दंड दिया था, क्योंकि वे खुले विद्रोह, विप्लव तथा कोष के गबन के अपराधी पाए गए थे। मोहम्मद तुगलक ने स्वयं को ईश्वर का प्रतिनिधि समझा। उसने खलीफा के लिए मुकदमों का भेजना रोक दिया, परंतु जब वह इस कार्य से बदनाम हो गया तो उसने खलीफा के प्रति अपना व्यवहार बदल दिया और उसने सिक्कों पर अपने नाम के स्थान पर खलीफा का नाम खुदवा दिया। सारे राजसी आदेश खलीफा के नाम से ही जारी किए जाने लगे। इस सब के होते हुए भी मोहम्मद तुगलक ने अपनी जनता का विश्वास और निष्ठा प्राप्त नहीं की और पहले की भांति ही वह अलोकप्रिय शासक बना रहा।